नमस्कार दोस्तों, सत श्री अकाल, आदाब, कैसे हो आप लोग? अब मैं आप लोगों के लिए नेक्स्ट लेक्चर लेकर आया हूँ, लेक्चर नंबर 37। ये सो हम NumPy का पार्ट वन हम लेक्चर 36 में देख चुके हैं। अब हम पार्ट टू की बात करेंगे। तो जो NumPy का मैंने वहाँ पे जो कहानी अभी अधूरी छोड़ी थी, इंटरवल बाद नए लेक्चर, आप सोच रहे कि पार्ट वन के जी एफ पार्ट वन आया था ना, राइट, के जी एफ चैप्टर वन, फिर के जी एफ चैप्टर टू, इसी तरह मैं लेकर आया हूँ NumPy part one, NumPy part two. तो पहली कहानी पहली पिक्चर में होगी ख़त्म। अब उसके आगे के जो कहानी जो सीक्वल है वो मैं यहाँ पर आपको बताऊंगा। सो भाई ये चीज़ है क्या NumPy का? देखो फंडा हमने देखा था, हमने NumPy के ऑब्जेक्ट देखे, एनडीआर ऑब्जेक्ट देखा, डी टाइप देखा, सब देखा। तो भाई मैं यहाँ पर एनडीआर ऑब्जेक्ट में कंस्ट्रक्ट कर सकता हूँ by using the following routines. Routines मतलब फंक्शंस, रूटीन्स का मतलब क्या हो गया? Functions, routine, sub routine, right. NP, NumPy के साथ एम्प्टी नाम की मैं एक फंक्शन का इस्तेमाल कर रहा हूँ। इस एम्प्टी से मैं एम्प्टी एरे क्रिएट कर सकता हूँ। भाई एरे में कुछ आइटम नहीं भरने वाला, कुछ मैं ना लिस्ट दूंगा, ना टपल दूंगा, ना कुछ दूंगा। एक एम्प्टी एरे क्रिएट होगी, उसका कुछ शेप होगा, data type by default float होता है इसके अंदर, और ऑर्डर होगा सी के हिसाब से, मतलब रो मेजर बनेगा। अगर मैं इसमें अगर मैं रखूँ, मैं शेप में रखूँ, शेप का भी फंडा बताता हूँ। शेप क्या हो गया? Desired shape of the specified array. D type क्या हो गया? अब शेप में भी आपका आ सकता है कि आपको टू बाई टू की रखनी है, फोर बाई फोर की रखनी है, किसके रखनी है, तो आप इसमें कितने ही प्रकार के आप रख सकते हो। इसका एग्जाम्पल भी आपको देख के बताता हूँ। तो ऑर्डर आपको मैंने समझा चुका हूँ पिछले लेक्चर में, और डी टाइप मैं आपको बता चुका हूँ। तो शेप का फंडा भी आप देखते हैं, विद एग्जाम्पल्स देखते हैं। तो भाई जैसे आप देखिए शेप देखिए मैं कैसे दे रहा हूँ, ब्रैकेट के अंदर सिंपल ब्रेसेस के अंदर थ्री कॉमा टू दे दिया मैंने। मैंने कहा कि भाई पाइथन साहब, हाँ जी हाजिर हो, भाई NumPy को बुलाओ। NumPy जी, हाँ जी साहब, NumPy हाजिर हो गया एनपी के नाम से। एनपी के नाम से हुआ कि एनपी को बोला कि भाई साहब एम्प्टी उठाओ, एम्प्टी नाम का फंक्शन कॉल करो। कि हाँ जी कॉल किया कि साहब क्या चाहिए आपको? कहता भाई मुझे एम्प्टी एक खाली एरे बनानी है जिसका साइज मैं दे रहा हूँ थ्री बाई टू, मतलब तीन रोज और दो कॉलम की एक एरे बनानी है, वो भी खाली बननी है, उसका डेटा होना चाहिए इंट। अगर मैं ये ना दूं तो डी टाइप क्या होगा गाइस? हाँ फ्लोट, यस, डी टाइप क्या होगा? फ्लोट, क्योंकि अभी हमने देखा कि बाय डिफॉल्ट जो डी टाइप होगा वो फ्लोट के अंदर होगा। लेकिन अगर मैं यहाँ मेंशन कर रहा हूं, अगर मैं यहाँ मेंशन कर रहा हूं कि डी टाइप क्या होगा, डी टाइप मेरा बाय बाय डिफॉल्ट फ्लोट होगा, लेकिन यहाँ मेंशन कर रहा हूं मैं इंटीजर में आप करिए और उसको आप आगे प्रिंट करिए। तो अब क्या कर रहा है ये, ये क्या करेगा? एम्प्टी लिस्ट जनरेट, एम्प्टी बना देगा और कोई गार्बेज वैल्यूज दे देगा अपने आप। क्या आप देख रहे हैं यहाँ पर तीन रोज हैं और दो कॉलम हैं।
और यहाँ पर इसे रैंडम वैल्यूज कुछ बना के दे दी। अब मैं इसके अंदर कोई भी अगर कुछ भी एंट्री करूँगा तो इसमें वो रिप्लेस उसको करता जाएगा। यहाँ पर रिप्लेस का फंड आ रहा है यहाँ पर, क्योंकि एक ऑलरेडी एंट्री हो रखी है, उसको इसने दिखा दिया। तो ये हो गया नमपाई की एरे क्रिएशन। तो एम्प्टी एरे में क्रिएट करना चाह रहा हूँ, और चूंकि वो कोई कुछ ना कुछ तो रखेगा रखेगा इसके अंदर, तो कुछ रखा इसने, गार्बेज वैल्यूज कुछ मिला के कुछ रख दी, या तो उसकी आईडीज होंगी, लोकेशन भी हो सकती है, कुछ भी हो सकता है भाई। तो ये मुझे भी नहीं पता, आपको पता है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि यार ये चीज़ हो क्या रही है। आप इस प्रोग्राम को रन करिए और आउटपुट मुझे बताइए। अब थ्री बाई टू है, आप इसको four by two, four by three, three by four, four by four, five by five कितना रख सकते हैं आप, और कॉमा देके थ्री डी एरे बना सकते हैं, थ्री डायमेंशन एरे। तो आप किस तरह से भी साइज उसको रख सकते हो। तो अब इसका फंडा देखते हैं कि एरे क्रिएशन में जो नमपाई जीरोस, अभी हमने देखा कि नमपाई से हम एम्प्टी एरे क्रिएट कर सकते हैं, बट सपोज करें मैं ऐसी एरे बनाना चाहता हूँ इसमें सारे एलिमेंट जीरो, सारे एलिमेंट जीरो हैं, जीरो नंबर के, मतलब जीरो एंटिटी उसमें नंबर लिखा हुआ है, हर एक जगह पे जीरो लिखा होगा। तो क्या करना होगा मुझे, नमपाई डॉट जीरोस, बस शेप देनी है, D type by default float है, और ऑर्डर मेरा हमारा सी के तरह होगा, इसका मतलब रो मेजर ऑर्डर होगा। तो पहले रो भरी जाएगी, उसके बाद कॉलम भरा जाएगा, तो रो वाइज भरा जाएगा, row one, row two, row three, row four, इस तरह से भरा जाएगा। और आपका यहाँ पे भाई नमपाई जो एरे है हर आइटम इनिशियल किससे होगा, जीरो से होगा यहाँ पर, और जीरो डॉट आएगा यहाँ पर, ध्यान देखिएगा। देखिए एनपी डॉट जीरोस, देख रहे हो यहाँ पर क्या कर रहा हूं अगेन, तीन बटा दो मतलब three rows and two columns, और डी टाइप में क्या दे रहा हूँ, इंट, मैं फोर्स कर रहा हूँ इंट, अगर मैं नहीं देता तो क्या बनाता, फ्लोटिंग पॉइंट बनाता। तो यहाँ पर मेरा देखिए इंटीजर बना है, अगर मैं ये ना करता तो क्या आता मेरे पास, मेरे पास कुछ इस तरह से आउटपुट आता, जीरो डॉट जीरो डॉट, ये ब्रैकेट बंद होता एक, फिर जीरो डॉट जीरो डॉट एक ब्रैकेट और बंद, फिर एक ब्रैकेट चालू, एक ब्रैकेट बंद, जीरो डॉट जीरो डॉट और ये बंद। तो इस तरीके से आता। अगर मेरा डी टाइप क्या होता, फ्लोट होता, डी टाइप अगर फ्लोट होता तो मेरा आउटपुट कुछ इस तरह से आता। चूंकि यहाँ डी टाइप मेरा इंट है तो आउटपुट मेरा कुछ इस प्रकार आ रहा है। तो ये हो गया एनपी डॉट जीरोज, सिर्फ एरे बना देनी है और या मैट्रिक्स बना दिया जाए अगर सब सारे एलिमेंट मेरे जीरो के हों। अच्छा, इस तरीके से नमपाई ने एक और चीज़ दे रखी है, बहुत ही शानदार चीज़ दे रखी है, नमपाई डॉट वंस। यस, आपको जीरो पसंद नहीं आ रहा, नहीं पसंद आ रहा, मन नहीं कर रहा जीरो बनाने का, आप वन बना लो तो सारे एलिमेंट वन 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 हो जाएंगे।
कैसे होगा? तो इसमें डी शेप होगा, डी टाइप यहाँ पे नन है यहाँ पर, और ऑर्डर हमेशा वही रो मेजर की तरह चल रहा है। यहाँ पे डी टाइप देखिए नन दे रखा है, तो आप कैसे बना सकते हैं, आपको यहाँ बताना पड़ेगा कि आप किस तरह से बना रहे हैं। तो यहाँ मैंने अगेन मुझे अगेन बता दिया मैंने कि भाई मैं डी, डी टाइप का इंटीजर रखना चाह रहा हूँ, हर एलिमेंट इंटीजर होगा और थ्री बाई टू की बन रही है। तो देखिए सारे एग्जाम्पल्स मैं सेम ले रहा हूँ, बस मैं क्या चेंज कर रहा हूँ, एन पी डॉट एम्प्टी था, एन पी डॉट वंस था, एन पी डॉट जीरोस भी था। तो इन सब में मैं सेम एग्जाम्पल ले रहा हूँ, राइट, ताकि आपको जब आप देखोगे स्लाइड, जब आप वीडियो देखोगे तब आपको इतनी कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। एक एग्जाम्पल को भी थोड़ा सा चेंज करे जा रहा हूँ और मेरा आउटपुट में फ़र्क आता जा रहा है। तो ये देखिए तीन रोज और दो कॉलम की मेरे पास एक ये two dimensional array using NumPy मेरा क्रिएट हो गया। तो यहाँ पे आप देखिए, तो ये आप इसको टू डी मैट्रिक्स भी कह सकते हो, टू डायमेंशनल मैट्रिक्स कह सकते हो, थ्री बाई टू का जो उसका साइज होगा, ठीक है। थ्री बाई टू की मैट्रिक्स हो गई, थ्री बाई टू मतलब three cross two, right. Three by two का मतलब थ्री बाई टू ये मत समझ लेना, ये गलत है, राइट। तो three by two means three, three rows and two columns, right. ये हो गया मेरा नमपाई का एरे क्रिएशन, किस फॉर्म में, नमपाई डॉट वंस के फॉर्म में, राइट। तो ये नमपाई डॉट वंस और ये क्या था मेरे पास, नमपाई डॉट जीरोस। तो ये दो चीजें तो आपके पास सामने समझ में आ गई, राइट। अब इसी तरीके से मैं और भी बना सकता हूँ मैं तरीके। अब मैं नमपाई डॉट एज एरे कर सकता हूँ कि कोई भी सीक्वेंस हो उसको एरे में कन्वर्ट कर दीजिए, या तो डॉट एरे में इस्तेमाल करता, नहीं तो मैं एज एरे कर दूंगा उसको। क्या करूंगा, provides us the way to create an array by using the existing data. तो कोई भी एग्जिस्टिंग डेटा है उसको आप एरे में कन्वर्ट कर सकते हैं। ये जो रूटीन है, ये जो फंक्शन है वो इस्तेमाल हो रहा है मेरा एरे क्रिएट करने में by using the existing data in the form of list या टपल्स। लिस्ट या टपल से ही आप बना सकते हैं इसके अंदर। और ये रूटीन हमारा यूजफुल होगा किस सिनेरियो में, जहाँ पे हमें कन्वर्ट करना है एक पाइथन सीक्वेंस को इनटू नमपाई एरे ऑब्जेक्ट के अंदर कन्वर्ट करना होगा। तो उस सिनेरियो में, उस संदर्भ में, उस सिचुएशन में ये फंक्शन मेरा बहुत ही काम आने वाला है। तो सीक्वेंस हो गया, डी टाइप मेरा नन हो गया और ऑर्डर भी नन है। किसी भी ऑर्डर में करो भाई, कोई यहाँ रोक टोक नहीं, कुछ नहीं, आप जैसा ऑर्डर चाहते हो वैसे बन जाएगा। आपको यहाँ बताना नहीं तो अपने आप वो जो मन करेगा वो कर लेगा।
देखिए जरा कैसे हो रहा है। NumPy NP बुलाया पाइथन ने दोबारा NumPy को, NumPy हाजिर हो, हाँ जी हो गया कि भाई NumPy आज से आपका नाम NP हो गया, तो आपको NP के नाम से भी पुकारा जाएगा। और L इक्वल्स टू मैं एक लिस्ट दे रहा हूँ आपको, और A object एक क्रिएट करिए जिसमें आप इस L को एरे में कन्वर्ट कर दीजिए और मुझे इसका टाइप बताइए और प्रिंट भी करके बताइए। क्या कह रहा है ये पाइथन? मैं पाइथन से कह रहा हूँ, पाइथन फिर NumPy से कह रहा है कि NumPy जी हाजिर हो गए, हाँ जी हो गया, यूज़र ने काम दिया है। कहते बोलो क्या दिया कि भाई साहब यूज़र ने कहा है कि आप ये लिस्ट लीजिए, वन से लेकर सेवन तक के नंबर है और इनके इंडेक्सिंग तो आपको पता ही है ज़ीरो से लेकर सिक्स होगी, राइट, ज़ीरो से लेकर सिक्स होगी इंडेक्सिंग इनकी, राइट। और अब आप करिए कि एक ए नाम का एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करिए, ऑब्जेक्ट है जिसको मैं अभी पता दूंगा कहाँ पे किसको पॉइंट करेगा, किस वैल्यू को करेगा। ये एल ऑब्जेक्ट है जो इसको पॉइंट कर रहा है। मैंने आपको बताया हुआ है कि पाइथन में सेव कैसे होता है डेटा वेरिएबल्स में, याद करिए वेरिएबल्स का लेक्चर नंबर थ्री है या लेक्चर नंबर टू है, देख लीजिएगा। मेरे ख्याल लेक्चर नंबर टू ही होगा वेरिएबल्स, क्योंकि लेक्चर नंबर थ्री था एक्सप्रेशंस का। ओके, तो एनपी भाई साहब आपकी मुझे ज़रूरत पड़ेगी, आप एज एरे फंक्शन को बुलाइए और उस टूल का इस्तेमाल करिए और एल को कन्वर्ट करिए ए के अंदर, राइट। किस फॉर्म में? ए क्या है मेरा, ए क्या आ गया, क्लास NumPy ND array. मैंने क्या कहा था, A is an object of class NumPy ND array. तो this is the class of any array. NumPy के जो भी क्लास होगी, एरे क्लास होगा, एरे ऑब्जेक्ट होगा, उसकी क्लास क्या होगी, NumPy dot ND array. ND array means n dimensional array. ये आपको देखे पता भी लग गया जो मैं आपसे शुरुआत में कह रहा था और पार्ट वन में भी मैंने आपको बात ये कही थी। तो उसके बाद प्रिंट ए कर दिया, प्रिंट ए कर दिया तो उसने मुझे आंसर यहाँ पर दे दिया। तो ये हो गया मेरा क्या, क्या हो गया, ये एनडीआर ऑब्जेक्ट हो गया हमारा और लिस्ट से कन्वर्ट कर रहा है। और देखें भाई मैंने सेम चीज़ रखी, अब कुछ मैंने चेंज किया है। अब मैंने क्या कर दिया, चेंज दिख रहा है आप लोगों को, यहाँ मैंने लिस्ट किया था, यहाँ मैंने क्या रखा है, टपल, राइट, टपल कर दिया। सेम चीज कर देगा भाई, उठा के पटक देगा। अब वो क्या कर रहा है, उसने एरे में कन्वर्ट कर दिया। This is array, ये भी एरे है। देखिए हमें कॉमा थोड़ी आ रहा है, कॉमा तो आ ही नहीं रहा, कॉमा तो मैं दे रहा हूं, कॉमा आएगा नहीं, कॉमा नहीं आ रहा और स्क्वायर ब्रैकेट्स आ रहे हैं, इसका मतलब क्या हो गया, एरे हो गया। तो square brackets and no comma मतलब क्या हो गया, ये एरे हो गया, राइट। तो ये टपल से एरे बन गया सेम तरीके से।
और देखिए भाई, अब मैंने क्या कर रहा हूँ, लिस्ट ऑफ लिस्ट दे रहा हूँ मैं। लिस्ट के अंदर दो लिस्ट दे रखी है, वन से लेकर सेवन तक की एक लिस्ट है और एट और नाइन अलग लिस्ट है। उसको मैं कन्वर्ट कर रहा हूँ एरे के अंदर एज एरे फंक्शन का इस्तेमाल करके, तो टाइप वही बताएगा। अब देखिए क्या कर रहा है ये, दिख रहा है यहाँ पर भाई, उसने एरे बना दिया, एज एरे बनाया, उसका एक एलिमेंट लिस्ट बना, दिखा, दिखा दिया लिस्ट ब्रैकेट में अंदर ये, और लिस्ट ब्रैकेट के अंदर ये। क्या कर रहा है ये? तो एक एरे बन गई जिसका डेटा टाइप क्या हो गया, बाय डिफॉल्ट नन होता है। जब एज एरे फंक्शन का इस्तेमाल कर रहे हैं तो इसे क्या कर दिया, अपने आप ही समझ, अपनी समझ से इसको लिस्ट पहचान लिया, लिस्ट पहचान लिया, लिस्ट इसने दिखा दिया कि ये भी एरे है जो लिस्ट की तरह दिखा रहा है। ये इसको आप अपने इस पर सिस्टम पे रन करेंगे तो आपको अपना पता लग जाएगा कि ये मैंने खुद रन किया और मुझे इस प्रकार का आउटपुट आया। चलिए, तो ये क्या हो गया, using more than one list, एक से ज़्यादा लिस्ट का इस्तेमाल कर रहा हूँ मैं, तो मोर देन वन लिस्ट मुझे इसने एरे बना के दिखा दिया कि एक एरे ऑफ लिस्ट है। ये क्या हो गया, it's an array of, या मैं कह सकता हूँ it's a NumPy ND array, ND array of Python lists, Python lists, NumPy ND array of Python list, right. अब एक और फंक्शन आता है, अरेंज भी आता है। अरेंज क्या करेगा, इवनली स्पेस कर देगा। एक, अच्छा इसे कंफ्यूज मत करना, एक ए रेंज भी होता है, एक ए रेंज भी होता है और अरेंज भी होता है, दो अलग अलग है भाई। भाई कंफ्यूज मत कर जाना, ये इसमें सिंगल आ रहा है, इसमें डबल आ रहा है, ये अरेंज कर रहा है। अरेंज क्या कर रहा है, इवनली स्पेस्ड वैल्यूज को एक इंटरवल दे देगा, ओवर इंटरवल अपना कर देगा। तो स्टार्ट, स्टॉप, स्टेप और डी टाइप, कि भाई जीरो से स्टार्ट करो, दस तक चलो, और स्टेप आप दो दो करके दे दो, तो अपने आप ये क्या अरेंज कर देगा नंबर्स को। और डी टाइप आप चाहो तो इंट दे दो या फिर आप फ्लोट दे दो, राइट, इस तरह से आप दे सकते हो। तो जैसे देखिए एग्जांपल देखिए, अरेंज कर रहा है, सॉरी ए रेंज ही हो गया आपका, सॉरी ये अरेंज नहीं ए रेंज ही हुआ, राइट। तो ये ए रेंज ही बना रहा है, अरेंज नहीं कर रहा, ये मेरे से गलती हो गई। तो मैं करेक्ट कर रहा हूँ, देखो आपके सामने ऐसा टीचर नहीं मिलेगा जो सामने करेक्ट कर रहा हूँ, ओके। तो मैं भी स्टूडेंट हूँ सब्जेक्ट का भाई, जैसे तुम्हारे, तो तुम्हारी तरह। तो जीरो से टेन और टू, वही देखिए दे रहा हूँ, जीरो टेन और टू, क्या दे रहा हूँ डी टाइप में, क्या दे रहा हूँ फ्लोट। तो ये ए रेंज, एक रेंज जनरेट कर रहा है इवनली स्पेस्ड नंबर्स की, जीरो से लेकर दस तक, शून्य से लेकर दस तक, और दो दो के इंटरवल पे या दो दो के स्टेप के ऊपर, और हर नंबर मेरा क्या होगा फ्लोट। देखिए zero point Two point, four point, six point, eight point. अब आपका क्या काम है, आप इसी का इस्तेमाल करिए, ज़ीरो से लेकर पंद्रह तक जनरेट करिए और आप इसके अंदर कर दीजिए वन पॉइंट फाइव और फ्लोट के जगह दे दीजिए इंटीजर। ये आप करके देखिए, ये मैं आपको होमवर्क दे रहा हूं। ए रेंज फंक्शन का इस्तेमाल करिए और ज़ीरो से लेकर पंद्रह तक चलना है और 1.5 स्टेप होगा मेरा, ध्यान रखिए 1.5 स्टेप होगा तो फ्लोट नंबर आने के चांसेस हैं, लेकिन यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, इंट दे रहा हूँ, तो क्या आउटपुट आएगा ये आप मुझे बताइएगा अभी। ओके, नेक्स्ट और एग्जांपल लेता हूँ आपको मैं। 10 से लेकर 100 तक चल रहा हूँ मैं और इंटरवल क्या दिया पाँच और डी टाइप क्या दे रहा हूँ, इंटीजर। तो जो array over the given range is जो भी है वो मैं आपको दर्शाने का प्रयास कर रहा हूँ। आउटपुट क्या दे रहा है, array over the range is क्या आ रहा है, देखिए ये एरे जनरेट कर दिया इसने अपने आप ही ओवर the range, right. ये एरे बना रहा है, क्या बना रहा है, एरे बना रहा है। ये ए रेंज क्या है, एरे बना रहा है, स्टार्ट एंड स्टॉप और स्टेप और डी टाइप इनका इस्तेमाल करके। तो 10, 15, 20, तो 5 5 के इंटरवल पे 10 से लेकर 100 तक जाएगा और 100 तक भी नहीं जाएगा, 100 से पहले तक जाएगा, इसका मतलब 99। ये सेम ए रेंज फंक्शन आपका पाइथन में रेंज फंक्शन जैसा ही काम कर रहा है। जीरो टू एन अगर मैं करूंगा तो एन माइनस वन तक जाएगा, ये ध्यान रखिएगा, सेम काम कर रहा है ये। चलिए और देखते हैं, बात करते हैं अब सीधी हम मैट्रिक्स ऑपरेशंस की बात करते हैं। तो हमने रेंजिंग देख ली, एरेज जनरेट करके देख लिए, अब मैं सीधा मुद्दे पे आता हूँ मैट्रिक्स ऑपरेशंस की। भाई N P dot array, N P dot array मैंने आपको बताया था, राइट। एरे बना रहा है, क्या बना रहा है भाई, दो चार एक लिस्ट है और पाँच और माइनस छः ये भी एक लिस्ट है। क्या कर रहा है ये, ये एक एरे बनाएगा, ये ये एक एरे बना रहा है टू डी एरे, या फिर मैं कहूँ ये एक टू डी मैट्रिक्स बना रहा है two four five and minus six. और दूसरी सिमिलरली मैट्रिक्स बना रहा है बी नाम की एरे फंक्शन का इस्तेमाल करके क्या बना रहा है, nine minus three three six. अब चूंकि एरे फंक्शन में बाय डिफॉल्ट मेरा वो सी के अकॉर्डिंग काम कर रहा है, सी में क्या कर रहा है, क्या हो रहा है, रो मेजर, तो ये रो मानेगा, इसको कॉलम नहीं मानेगा। अगर मैं यहाँ पर एरे फंक्शन के अंदर आगे कॉमा करके ये दूं कि भाई जो आ, इसका जो बनावट है, इसका जो फंडा है, आई थिंक आपको दिखा देता हूँ मैं यहाँ पर, ये रहा ऑर्डर। अगर मैं ऑर्डर मेंशन कर दूं मैं आगे, ये आप लोग करके दिखाइएगा मुझे। अगर यहाँ कॉमा करके मैं ऑर्डर कर दूं, ये ब्रैकेट हटा के एक ऑर्डर इक्वल्स टू एफ कर दूं तो क्या बनेगा? इसका मतलब ये फिर ऐसे बनेगा two four five minus six, तो ये हो गया कॉलम मेजर। ये कॉलम मेजर मैट्रिक्स हो गया, ये रो मेजर मैट्रिक्स हो गया। क्योंकि हमें अगर मैं इस तरह से लेके चल रहा हूँ, रो वाइज लेके चलेगा, पहली रो में दो और चार, दूसरी रो में पाँच और माइनस छः। अगर मैं ऑर्डर इक्वल टू एफ कर दूं, जो बाय डिफॉल्ट सी होता है ऑर्डर, अगर मैं एफ कर दूं तो ये क्या बनाएगा, टू और फोर को कॉलम में रख देगा और फाइव और माइनस सिक्स को भी कॉलम में रख देगा। तो आपका इस तरह से बन के आ गया। तो अभी तो फिलहाल ये नहीं बना क्योंकि ऑर्डर इक्वल टू मैंने क्या दे रखा है, सी दे रखा है। तो इसको मैं मिटा दूं यहाँ से, लो जी ये मिटा दिया और इसको भी हमने मिटा दिया, राइट। तो दो मैट्रिक्स मेरे पास बनके तैयार हो गए। इनका मुझे क्या करना है, ए प्लस बी। तो ये हमेशा जो प्लस ऑपरेटर यहाँ पे काम कर रहा है, दो एरेज का एडिशन कर रहा है, ये एलिमेंट वाइज एडिशन होगा अगेन। तो दो और नौ क्या आ गया ग्यारह, चार और माइनस तीन क्या आ गया वन, पाँच और तीन क्या आ गया आपका आठ, और माइनस छः और छः आ गया जीरो। तो मेरी ये एक मैट्रिक्स बनके तैयार हो गई, सही बनके तैयार हो गई। तो this is my matrix addition. अगर मैं ऐसा ना करूँ तो, और मैं देखिए ये तो प्लस कर ही रहा हूँ मैं, अब मैं करना चाह रहा हूँ मैट्रिक्स का मल्टीप्लिकेशन। आप लोगों ने प्रोग्राम बनाया था मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन का कितनी बार, और आपने सी लैंग्वेज में काफ़ी बनाया, तो एरेज का इस्तेमाल करते हैं, आप टू डी एरे का इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पर भी टू डी एरे मेरी बनी हुई है, मुझे दे रखी है, यहाँ पर मैंने मेंशन कर दिया और मैंने कहा कि भाई three six seven five minus three zero. अब चूंकि ये रो मेजर ऑर्डर में है तो three six seven five minus three और ज़ीरो ये हो गया। और दूसरी एरे में क्या दे रहा हूँ, देख रहे हो यहाँ पर one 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 two one और थ्री माइनस थ्री। क्या मुझे आप बता सकते हैं कि इसका साइज कितना होगा इस मैट्रिक्स का? भाई तीन क्या है, कॉलम है, रोज कितनी है दो, ये क्या होगा मेरा टू क्रॉस थ्री, राइट। ये टू बाय थ्री की मैट्रिक्स हो गई क्योंकि दो रोज है और तीन कॉलम है। दूसरा बताइए, दो कॉलम है और तीन रोज है, तो ये हो गया थ्री बाय टू। तो क्या मेरा टू बाय थ्री की मैट्रिक्स और थ्री बाय टू की मैट्रिक्स मल्टीप्लाई हो सकती है? हाँ जी हो सकती है, आपने पढ़ा होगा पी क्रॉस क्यू पढ़ा होगा आपने, है ना। और अगर मैं पी क्यू और मैं कहूँ कि भाई आ, ये सेम होना चाहिए मेरा, ये पहला और आखिरी मेरा सेम होना चाहिए, तो मेरा क्यू डॉट एन या एम डॉट एन करके करूँ मैं, या फिर मैं इसको ऐसे मेंशन कर सकता हूँ मैं एम क्रॉस एन और पी क्रॉस क्यू, तो यहाँ पे मेरा n should be equal to p, n should be equal to p, तो मेरा m cross q की मैट्रिक्स मेरी बन जाएगी। तो सिमिलरली मेरा ये और ये बराबर है, जिसके लिए two cross two, two cross two की मैट्रिक्स बनेगी। यस, टू क्रॉस टू की मैट्रिक्स मेरी बनके तैयार हो गई। तो ये दो मैट्रिसेस है, इनका मल्टीप्लिकेशन होगा। और कैसे कर रहे हैं मल्टीप्लिकेशन? डॉट प्रोडक्ट के द्वारा, डॉट नाम के फंक्शन के द्वारा। तो डॉट प्रोडक्ट का मतलब ये हो गया मैट्रिक्स का मल्टीप्लिकेशन। तो अगर आप इसको ध्यान से देखें तो इसको प्रिंट कराना चाह रहा हूँ, तो क्या कर रहा है ये, कैसे होता है हमारा this row and this column, यही होता है, इसकी रो और इसकी कॉलम, राइट। तो यहाँ पे मेरा three into one plus six into two plus seven into three, तो थ्री इंटू वन थ्री हो गया, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व और seven into three twenty one, तो twenty one plus twelve plus three कितना आ गया, थर्टी सिक्स। सिमिलरली आप ऐसे निकाल सकते हो, इससे कर, करोगे तो दूसरा एलिमेंट आएगा, फिर इसका इससे करोगे तो तीसरा एलिमेंट आएगा, इसका उससे करोगे चौथा एलिमेंट आएगा। इस तरह से करते करते मेरे पास आंसर आ गया thirty six minus twelve minus one and two. तो ये मेरी दो बाय दो की मैट्रिक्स या टू क्रॉस टू की मैट्रिक्स बनके तैयार हो गई। ये क्या होगा मेरा मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन, किसके द्वारा, डॉट फंक्शन का इस्तेमाल करने के द्वारा। तो ये आप अभी तक हमने जो देखा, अभी तक पार्ट वन में तो हमने सब समझा कि NumPy होता क्या है, राइट, NumPy के फ़ायदे क्या हैं, क्यों इस्तेमाल करते हैं। लेकिन हमने उसी के अंदर ये भी देखा कि एन डी एरे के नाम का एक ऑब्जेक्ट होता है जो NumPy बहुत ही शानदार तरीके से NumPy का फीचर है एन डी एरे, राइट। फिर हमने देखा कि भाई, अ, एन डी एरे का इस्तेमाल देखना चाहा कि भाई एरेज को आप किसी भी और सीक्वेंस को एरे में कन्वर्ट कर सकते हैं, और आप ये कर सकते हैं कि एरे के आप कोई भी टाइप्स बना सकते हैं। एरे को आप अगर आपको सिर्फ जीरोज़ की एरे बनानी है तो N P dot one, zeros, one की एरे बनानी है तो एन पी डॉट वन्स, ठीक है। इस तरह से एम्प्टी एरे भी आप बना सकते हैं। उसके बाद हमने देखना चाहा कि भाई जो, आ, ये होते हैं हमारे ऑपरेशंस ए रेंज वाले जो सीक्वेंस जनरेट कर रहे हैं वो भी हमने देखा। फिर हमने मैट्रिक्स के ऑपरेशंस देखे अभी तक, तो हमने एडिशन देखा और मल्टीप्लिकेशन भी देखा, राइट। तो अब हम ऑलमोस्ट अपने एंड तक आ चुके हैं। तो अब मैं आपको लास्ट चीज़ बता दूं कि भाई मैट्रिक्स ऑपरेशन में हमारे पास एनपी डॉट एरे का इस्तेमाल कर रहा हूं अगेन मैं वापस, और अब मैं क्या करना चाह रहा हूँ, ट्रांसपोज। क्या करना चाह रहा हूँ, ट्रांसपोज। तो ये ए डॉट ट्रांसपोज, ये उसका ट्रांसपोज निकालेगा। ट्रांसपोज अगर याद है आपको बताइए क्या था ट्रांसपोज। ट्रांसपोज क्या था, ये रो को कॉलम में कन्वर्ट करेगा, रो को कॉलम में करेगा, कॉलम को रो में कर देगा, ये उल्टा कर देगा, तो इसे कहते हैं ट्रांसपोज निकालना। तो रो मेजर को कॉलम मेजर ऑर्डर में करेगा। तो देखिए ये मैट्रिक्स क्या बन के आ रही है मेरे पास, वन वन टू वन थ्री और माइनस थ्री, ये बन के आ रहा है। अच्छा, इसका साइज कितना होगा, शेप क्या होगी इस मैट्रिक्स की, कोई बताएगा कितने रोज हैं?
कितने? तीन। यस, तीन रोज है, कितने कॉलम है? दो। वेरी गुड। तो दो, तीन रोज और दो कॉलम हो गए, थ्री बाई टू की मैट्रिक्स हो गई। अब मैं इसको ट्रांसपोज कर रहा हूँ विद पाइथन का इस्तेमाल कर रहा हूँ, नमपाई का इस्तेमाल कर रहा हूँ। तो डॉट ट्रांसपोज जैसी फंक्शन पुकारा मैंने, तो फंक्शन पुकार का आया और इसने मेरा ट्रांसपोज करके बता दिया। क्या कर रहा है ट्रांसपोज में? ये मेरा जो क्या है, रो है, क्या बन जाएगा? कॉलम। तो one one two one three minus three, यही बना। देखिए one one two one three and minus three, जो कि क्या था, जो कि ऐसा था और ऐसा बन गया। ये मेरा टू बाय थ्री के मैट्रिक्स बन के तैयार हो गया। तो जहाँ मेरी थ्री बाय टू की मैट्रिक्स थी, अब मेरी ये कितनी बन गई, टू बाय थ्री की बन गई, राइट। तो इसे क्या कर दिया मैंने, ट्रांसपोज कर दिया। याद है ए, उसके ऊपर हम निकालते थे ए टी ट्रांसपोज, याद है ट्रांसपोज ऑफ मैट्रिक्स हम निकालते थे। ऐसे हम इन्वर्ट, इन्वर्स भी निकाल सकते हैं मैट्रिक्स का, एडजॉइंट मैट्रिक्स भी हम सीधा इन्वर्स निकाल सकते हैं। इन्वर्स नाम का फंक्शन आता है इसके अंदर, मैंने इस पर मेंशन नहीं किया, नहीं तो स्लाइड बहुत बड़ी हो जाती। तो इन्वर्स नाम के फंक्शन से भी आप इसका ए का इन्वर्स निकाल सकते हैं, किसी मैट्रिक्स का इन्वर्स निकाला जा सकता है। और आप ये भी चेक कर सकते हैं इन्वर्स निकालने के बाद कि उस मैट्रिक्स के अपने खुद के इन्वर्स से अगर आप इसको डॉट प्रोडक्ट निकालें तो क्या बन के आएगा, आइडेंटिटी मैट्रिक्स बन के आएगा। तो यस, आप इसमें आइडेंटिटी मैट्रिक्स भी बना सकते हैं, एनपी डॉट आइडेंटिटी कर सकते हैं आप इसके अंदर, राइट। तो ये भी आपको बता दूंगा तरीका। फिलहाल तो मैंने शॉर्ट में आपको मैं नमपाई बहुत बड़ा है, नमपाई के अंदर कितनी चीज़ें हैं जो मैं सारी पीपीटी में नहीं लगा सकता, और क्योंकि एक एक चीज़ एक्सप्लेन करनी पड़ेगी तो और ये वीडियो लंबा भी हो सकता है। तो फ़िलहाल मैं इसको मैं यहीं रोकना चाहूँगा। तो आ, आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया अगर आपने मेरे लेक्चर को सुना। तो नमपाई का पार्ट वन और पार्ट टू आपको मेजरली नमपाई के सारी चीज़ें कवर कर देगा, बेसिक कंसेप्ट आपको दे देगा। तो हम मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, और हम नेक्स्ट लेक्चर में पांडास की बात करेंगे, राइट। Thank you guys.